कि एजिंग एंदente हमारे पास आज का चोपीuks होगा mwe अज्यक्ट होता है मतलब आजिंगर चीज तो इजडुएंग है वेजिकली अगर बात करीए इसे अवर्शतर अभ्यावी यह सब्सक्राइश करें वह स्कूना यह श्कुना यह त biết gracias किसी बाइलोटी करना नहीं करने के बाद पली कै रहा ह। कि vậy रहा ह। यह स्पर्बद यह कई पर का वह चाहिए जैसे आपका अमीवाः घुरा होता होता ह। हम लोग के साथ क्यों हम लोग मरते हैं हम लोग इमोर्टल नहीं है विस चीज चीज को अगर आगर बात करें कि एजिंग चीज क्या है तो मैंने आपके लिए उसके लिए पूरा एक व्रीट्व पूरा स्रीपेर्ट किया हुए है कि आप लोग पर आप शबेया है तो तो हमें बहुत अराम के अराम से सब्सके श्माज़ें सल पशला chain अपके स्क्रीम पर जा रहा होगा PS3 अभी कि अधिस्क two- contraction वो थोड़ा सा बड़ा हुआ, उसके बाद बड़ा हुआ, एडल्ट एज में आया, फिर वो बड़ा हुआ, बुढ़ा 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 हुआ है a process that is genetically determined and environmentally modulated ऐसा process जो कि genetically determined genetically what determined किया हुआ है कि आपको होना ही होना है एक तैस ही परसिरिया है होगी ही होगी और दूसरा चीज यह क्या यह environmental environment से modulate किया जाता है यानि environment इसके impact डालता है आप देख रहे होंगे मैं बार बार क्याता हूं कि जेनेटिक्स के मारे में बात करें जो होता है कोई भी चीज जेनेटिक्स जो होता है वह बेस्किलिए हमारे अंदर है और उसको नर्चर कुम करता है मैंने आपको इसके लिए छोटा सा एक्जामपल मैंने पहले भी बात के लास में बता चुता हूं कि अगर एक ही दो मक्यी का दाना एक ही भराइटी के अगर लें और दो अलग अलग गमलों में रखें जेनेटिकली दोनों सिमिलर हैं बट अगर इन्वार्मेंट अगर उन् इन्वार्मेंट उसे कुछ नया नहीं बना सकता लेकिन अगर जेनेटिक्स में है भी और इन्वार्मेंट कोड़ा नहीं मिलेगा तो भी वो प्रॉपर्ली पंचन नहीं कर पाएगा तो यहीं चीज है कि दोनों यहीं अब यहीं बात कर रहे हैं कि एजिंग इस बहुत इने कंप्ली track में बेड़ कि एक रॉक नहीं तकते हैं जो जी दिटो थे प्रोशकित गप्रॉषिस नहीं कर और in VerSal अपने चीज हरे जो रेक्प्रीशन होता है मार आऊरा आचने से नहीं देख स्कारव कि once again अंगर कॉषिस करें तो देखते हैं जो रेगुलेशन होता है हмовारा सेर्स किल का अपने जेखा है कि कम्पिलीट रेखलेशन को आपने जेखा है उसके मीट्कर अपने टेखव उसके आपने भूत उसका होता है डिपली केशन जो होता है रेप्लिकेशन शुरूवली अकर्स वेंग डेर इस रीड पॉर रोट एंड डेवलप्मेंट रॉट्वेशन तब होगा जब हमारे पास नीड होगी ग्रोफ की डेवलप्मेंट की इम्रायों से यंग को बनने के लिए तो फटा-फट रेप्लिकेट होगा नया सेल बनेगा औ और जब जरुबत होगी जब हमें रिप्लेस करना है दामेज और लोफ लेट शेल ख non रिप्लेश लेट ग्रोफ इंड ग्रोफ के लिए पर जो नरे डॉट केंद मिनाथ उससी एक्रोफ क्योट टेंद व्atoreर हूं हैं कहीं क्या कर बते हैं नहीं आपके इसुरे के पूरे से साइक्ल को इंफ्रीज आपका जो है इंफ्मेंस गालते हैं और जो हमारे जो वह प्रोड्यूस करते हैं ऐसे प्रोड्यूस करते हैं आप देख लेजिए रोकना और चलाना यही तो रेगुलेशन था और इसी के बीच में जो है प्रोसेस अगर रुखे हुए रहेंगे और या रुख जाएंगे कंप्लीटली और वह सेल पुड़ा पर फंकर नहीं करता पर चला जाएगा तो आगे एजिंग की तरह पलेगा अभंबाक्षनेट इस वेरियर स्थेक्टर्स इंट्रेक्टू रेगुलेट तो रेगुलेट करते हैं यह क्या करते हैं यह प्रेगुले वे साफी प्रॉसी प्रोसीडिन सीरह पेोरभ वडिदopping Χांट आप नहीं देखा जाएगे कोई अे पृता है जैसे ही गिएरर घूता है तो सेल साइकल के चेक्ट्पॉइंट्स सेल साइकल के चेकट्पॉइंट्स उसको रोपते हैं चाहें वो पाव्ला चेक्पॉइन वो आपके G1 फेस में होता है और वो प्रवाइड करता है और उसके अलाबे अगर देखें अगर देखें अगर देखें इस प्रिवेंट डाउटर सेल इने जाने से रोकता है अगर देखें कि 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 अगर देखें क है अगले लाइन में आपको पूरा क्रियर कर देगा the many factors that regulate the cell cycle play an important role in the aging process कैसे देखिये because as cell age their capacity to replicate diminish क्या हो रहा है replication करने की capacity काम हो रही है तिमनिस हो रही है यो हो रही है वागे हम चलेंगे उसके सारे factors stories को देखेंगे तिमनिस होते चले जाती है to the point that are no longer able to divide अब वो बहुत ज्यादा divide करने के process में नहीं है याद कि ये जो cell divide करने के process में नहीं जाएगा यह करेंगा तक का हो जाता था एक पॉप्रोसिस होती है या नेक्रोसिस होता था ना या पॉप्रोसिस नक्रोसिस उसका भी रोल आएगा भी देखेंगे as this occurs the ability to replace damaged or lost cell dwelled and ultimately results and declines in tissue strength and cellular and organ function that characteristics of aging पॉप्रोसिस को देखें तो वह स्टेल के अंदर में replication करने की capacity घटी है जिसके तो देखते हैं भुडापे में जुर्रीयां परती है तरीर पर लटकने लगते हैं इस जुर्री आपने लगते हैं तेस्चिंग की सित्तिक कड़वा दें को एजींग तो बढ़वा देता है अगर हम भात करें DR. एक बहुत बड़ा इंपोर्टेंट P53 आपने देखा है इसको एपप्रोसिस में आपने देखा है इसको कैंटर सेल के ताथ सब जगह पे तो कि यह बार बार कहता हूं इसलिए कहता था कि जब ही भी क्या है कि जब साइंटिस्टों ने सोचा कि लोगों को इमोर्टल बना देत देखा कि जो ग्रोथ के फेक्टर्स है वही डिसके भी फेक्टर्स है तो अगर आप डेथ को हटाने चलेंगे तो पता चला कि ग्रोथ भी रुख गया डेवलप्मेंट भी रुख गया नए आएंगे नहीं नहीं कुछ भी तो इसलिए यह अवस्तंभाव हो जाता है यानि और देत दोनों एक ही जीन से कंट्रोल हो कि एक ही चीज से कंट्रोल होता है। कैसे ग्रोत में त्रोल दुछ में पें में दाएं पर दोटिक पटिक हैं गहातů का रहा है। वहा है। महार कटिम्छी करलता है और टेंगे पटलर होतिनー Sóuk पूरिफिरटी नीकलता है .. क्योंकि cancerous sales कि अगर हम बात करें तो more or less जितने भी cancer होते हैं उसमें maximum cancer P53 gene के interaction के कारण ही होता है arrest at the G1 checkpoint is meditated by P53 जो G1 का checkpoint होता है जानि कि growth 1 पहला phase ही आपका वहां भी P53 gene का ही रोल है और उस जगह mediate के जाता है इसलिए शुरुवात के दोर में ही कि damage DNA को आप calculate करने के लिए निकाल लेने के लिए उसको check कर लेने के लिए P53 gene का रोल है अब देख लीजिए यह एसली क्या था तो आपका एक तरह से P53 gene के लिए भी जरूरी है और यहीं आपको आपका क्या करबा देता है एजिंग भी करवाता है तो आप इसको क्या remove करके जिंगी चला सकते हैं नहीं चला सकते हैं और अगर हम बात करें कि following the arrest of cell division जब cell division रुप जाता है तो इसको अब प्रोलिफरेट या पर्मानेंट लॉस अब अब देख कहते हैं इसको अब प्रोलिफरेट यानि की दो भाग में बट्री लाइक बचा ही नहीं अब नहीं बचेगा तो दीरे दीरे क्या होगा इसको अब जाता है और उस चोटा होने के कारा मंती में लॉस कर जाता है और वह फाइनली आगे जाएगा दिविजन में नहीं जाएगा तो वो सेल जो करते उमरेगा और बाद उसको फेगो साइटोसित करके दुसरे चेल के दोरा खालिये जाएगा और दीरे दीरे इस तरह की सेल बरने लगते हैं आपके बोडी में तो आपका एजिंग सुग हो जाता है आप बूडे होने लगते हो The accumulation of senescent cell contribute to the aging, है ना, accumulate होने लगता है और आप aging हो जाती है आपके उसे, Because it leads to reduce tissue renewal and repair, tissue नहीं नहीं हो पाएगा, cell ही आपके क्या हो गए, नए cell बनेंगे तभी तो tissue renew होगा, किसी रिन्यूर नहीं हो पाएगा रिन्यूर नहीं हो पाएगा पर क्या होगा डेट से जुर्णियां आपके सजीर में बनने लगेंगी नटकने लगेंगी और एकुमुलेट कर जाएगा पर किसी रिजीर को क्या करते हैं बहुत जाता सपोर्टिव कर देते हैं क्या करेगा वो चल को आगे ग्रोरी करने देगा और गांसर प्रेसेंस में इसी रिये एक अंसर से जब बच भी जाता है तो उसका लाइश इसका घटने लगता है एजिंग का 53C के साथ देखा है अब अब अपप्रोसिस के साथ रोल देख लिए अपप्रोसिस क्या है प्रोग्राम सेल डेथ है और इस और रेगुलेटेड प्रोसेस दार टेक्स प्लेस थ्रूआउट लाइफ क्या होता है एक रेगुलेटेड प्रोसेल है हमेंसा चलता रहता है अगर खराब सेल आए खटा दिया जाना है ठीक है कि विए टू इलिमिनेट निसेसरी और डेमेज चल किसको जो पालतू का सेल है और डेमेज चल है उसको आपको क्या करना है प्रणाम सेल डेट से हताते जाना इमूब करना है अपकोषिस चेक्स प्रेश डिरिंग इम्रावनिक डेवलक्मेंट अजय मेंज और रिषफिलिंग रिष्पिंग टिसू डिरिंग नॉर्मल ग्रोथ और डेवलपमेंट अपकोषिस जो है वहाँ भी होता रहता है मालो क्या मूवमेंट हो रही है सेल की अलाग अलग तरा से अजय को बनाने के लिए इस बीषाइच करने के लिए अपकोषिस वहाँ पर बहुत जरूरी है और होता रहता है वहाँ पर लेकिन अगर हम वही देखें एडिवलपमेंट एड इस प्रवाइड़ेड अमेकेनिजम उप इलिमिनेटिंग वर्न आउट और डेमेंग तरू आ पटाने के लिए काम आता है एज रिलेक्टेट डिजीज सच अगर हम एज़्जाइमर की बात करें इसमें क्या होता है और पार्किंसंस में वहाँ जो सेल फंक्शन में है उनका भी प्रोडाम सेल्डेथ हो जाता है अब जो फंक्शन में थे उभी मरने लगे तो क्या होगा फाइनली मरते मरते हो क्या हो जाएंगे आपको बहुत सारे दुसेल मरे हुए सेल्स वहाँ पर जमा हो जाएंगे और एजिंग इसलिए अल्जाइमर या पार्किंसंस डिजीज के जो पेसेंट होते हैं आप उसमें देखिएगा कि सॉर्ट एज में ही बहुत ज्यादा एज या फंक्शन जो होने लगे थे जो फंक्शनल सेल भी थे वो भी यहां डेड होने लगे थे और गुड़ापा दिखने लगा था वहां पर एक लिए कंप्लीट एग्डाम्पल है उसी चीज़ का ही है देयर और मेनी पाथवे दाट प्रोटीन या पाथवे अन प्रोटीन य लेड़ाव अन दान घंजा पीडाट बखने में सा मुड़ापा दैंते उस आसे लगें व्यों यो क्या होगा अगर ऊप्रोटी शिए लिए लगें अगर वहांग्डे ़ुड़ाप्रोटीन वें मरने लगेंगे और वो मरने लगेगा दा इमेज बिलो इलस्टेट दा अंडर गोईंग अपोफेगी अपने देखा है खुद से खाना अपने देखा है ना हमने पढ़ाता है इसको हमारा और जो हैं ड्रिंकिंग करता हैं और इतिंग को क्या बोलते खैपके हैं जुह फिसकल करेंगे गालगी पी लेगे और चैप्रोटीन परेगा अभटिण सब का उसको ब्रेकडाउन करके अपने प्रोपल में लेगा तो अटोund मेंौग को अनदर कन सबते चैप्रॉप्स इसके थुरू भी cell death होता है, like apoptosis, it is a highly regulated process that play a normal role in cell growth, development and homeostasis. किस चीज में ये काम करता है, आपके normal role का है, cell growth का, मानलो cell growth होना है और उसमें फिर से वही problem, वो properly अगर cell नहीं आया है, यानि कि थोड़ा गरबर cell है, वो damaged cell है, damaged cell है, तो उसको अगर लेके चलेंगे तो damage बहाता चला जाएगा, उसको क्या करना है, phagocytosis से grasp करके खतम कर देन है, तो वो development और homeostasis को maintain करने में ये बहुत मदद करता है, autophagy allowed to starving cell to re-allocate nutrients, क्या करता है autophagy और भी, starving cells को जो खतम हो जोके हैं, जो मरने वाद essence हैं, तो वो तो cells बेचादा आप तो function नहीं करेगा, लेकिन उसके अगर प्रोटीन है, जिससे उसका membrane बना हुआ है, जो lipids हैं और बाकी contents वो तो दूसरे cell के काम आ सकता है, तो उसको लेकर और उसको काम में ले आता है, तो ये nutrients को रिलोकेट कर देता है, रिलोकेट करता है, रिलोकेट करता है, और अन्नेसरी प्रोसेस तो more essential one, ये चीज कर देता है, और essential काम को ही ले लेता है, and it also play an important housekeeping housekeeping role by removing misfolded or aggregated proteins, housekeeping housekeeping, याद रखिएगा housekeeping, एक gene ही होता है, housekeeping gene, अब रोज क्या चीज है, थोड़ा सा हम लोकेट से समझे लेता है, what is housekeeping gene, देखिए, हमारे पास cell के सारे के अपने function है, eye का अपना function है, leg का अपना function है, liver का अपना function है, लेकिन सब में, जो main function करना है, क्या living तो रहना है, सबको, सब division तो करना है, अपने function के लावे, तो जो proper function है, उनका अपना, वो specific function है, और जो common function है, यानि जो cell के जो अपने function करने, जो cell, एक cell की integrity mentor रखना है, तो वो 40 chromosome में से, अगर हम उनकी बात करने या जिसमें भी, तो उसमें से कुछ housekeeping chromosomes होते है, जो की essential होता है cell के बांकी total function के लिए, अब उसमें से कुछ special function के लिए, जैसे देखने के लिए आई वाले में, तो उसका methylation नहीं होगा, बाकी सबका methylation हो जाएगा, है ना, और आई वाला जो है देखने का काम करेगा, लेकिन आयसा थोड़े है कि वो आई डिवाइड नहीं करेगा, आई के और और चीज हो जाए रहते हैं, और जो damaged organelles होते हैं, जैसे कि mitochondria है, इन जब को बाहर निकालने का काम इसी के लिए होता है, कि से तुरू या पैथोजन आजा है तो, और फैगी के द्वारा, अब देख लीजिए, some authors believe that mitochondria dysfunctions which is believed to contribute of cellular aging, mitochondria क्या है, powerhouse of the cell, याज कर लीजिए, अब इसमें क्या हो अगर वो dysfunctions करने लगा, बहुत ज़्यादा dysfunctions ने, आएंगे उस पर तो इछाएंगे, दिखे का में clearly, कि वहाँ पर जब हम जाएंगे और देखेंगे तो वो रिमूव करता चला जाएगा, उसको नहीं रिमूव करता चला जाएगा, उसको नहीं रिमूव करें तो, वो mitochond अगर वो रुख जाएंगे तो भी क्या होगा, एजिंग बरने लगेगी. Some studies suggest that chloric restriction, chloric, हमारा calorie, जो calorie value हम लेते हैं खाने के बड़, जो खाना का calorie value होता है, हमारा, उसको restrict कर देता है, नोटेंट वागारा में, वो भी हमारा एजिंग की तरफ, autophagy जो है, वो बढ़ाने में हेल्प करता है, एक मिल, यहां हो रहा है, ओके, डेख लो, इस फीगर में हमने किलियरली इसको समझाया है, देखो यहां पर, यह देखो हमारा क्या है, आइसोलेशन मेंब्रेन है, ठीक है, देखो यह सिल्स, जैबरीज अंदर में जितने भी हैं, प्रोटीन से हैं, माइटोपॉन्री हैं बगएरा, यह सब जो हैं, autophagosomes बना लिया, और lysosomes के स्वारा जूरके, सब को degrade करके दोर आतोर के कैसि में अपने काम के लिए लिया, है ना, नए सिल्स के अंदर गुस आके उसके सारे डेब्रीज को काम में ले लिया गया, तो यह autophagy के थूरू यह काम करते हैं, अब बात करते हैं कि aging के लिए जो theories क्या-क्या है, यह तुम देखें कि aging कार्णों से हो सकता है, य होंगे, उसको देखते हैं, हम बात करें, why do we age? हम लोग, age हम लोग का क्यों बढ़ता है, although the question has been raised since hundreds of years ago, बहुत पहले से, क्योंकि लोग अपने age के बारे में बहुत conscious रहे हैं, शुरू से ही, कि हम कैसे ज्यादा से ज्यादा जी सके, लोग अपने immortal के लिए बहुत ज्यादा कोई मरना नहीं चाहता है, हर आदमी चाहता है, मैं जितनी जितना ज्यादा जी सकूँ, जितना भी अपने age को बढ़ा सकूँ, कैसे ही प्रोसेस पे सुरू से लगी रही है, हर कोई, लेकिन विडंबना यही है, कि मिर्ति वटल सकते है, अगर आए हो, तो तुम्हें जाना ह और वो ऐसा नहीं कि साहित से कहता है, वो बिज्यान प्रूव करता है, कि क्यों मरना है आपको, क्योंकि जैसे ग्रोस करना है, जैसे आपको डेवलप्मेंट करना है, तो ऐसे आपकी एजिंग भी होगी ही होगी, अगर एजिंग को रोकोगे, तो आपका ग्रोस भी रिख ज के आपको पूरा प्रूब करता है एक एक जो पीछले एक दसक से हम लोग देख रहे हैं बहुत सारी थीज तो हैं एजिंग को एक्स्प्लेंग करने के लिए लेकिन कोई भी आज तक रियली में बात करें तो सब्सक्री भी नहीं है किसी के दोरा एजिंग हो रही है बहुत सारे सक्टर्स लगते हैं याज तक नहीं दे पाया इंस्टीड इस थीओरी इंट्रेक्ट विच अधर और अल इस तोगेर कंट्रिवूट एजिंग में बात करें अगर इन सब के साथ इसका भी मिलकर कंट्रिवूट करते हैं एजिंग और एजिंग होता है वी विल वानली डिसकस थ्री मेजरी यहां पर हम लोग क्या करेंगे थीन मेजर टुभी विसकस करेंगे जिसके चुरूर एजिंग होती है क्योंकि बहुत सारे थीओरी सो में चांगना और समझने की उप्ती जडूरत भी नहीं है पहली जो पहला जो फ एकुमूलेशन औफ सेनसेंस सेल जो सेनसेंस सेल हैं जिन में क्या हो गया चैपिसिती खतम हो गई रेप्लिकेट करने की अब रेप्लिकेट नहीं कर रहा है यानि उनका एज उनकी लाइफ खतम अब वो क्या करेंगे वो देखा जाया से इसे फाउंड इन वीबो मैमल्स विच किनिग्रिजिंग एल जब हम इन भी वो स्टडी किया गया तो देखा गया कि जो सेनसेंस सेल हैं वो बरते चले गए और उनके अंदर में एज रिलेटेड पैसलोजी भी बरती चली गई जैसे-जैसे एज बरता गया उनमें बीमारीयों से लगने की घटी चले गई और उनम इस टेट अब इर्रिवर्सिबल ग्रोथ और यह आप दिर से पा भी नहीं सकते है और यह आप फिर से पा भी नहीं सकते हैं और लिए और फिर से आप। प्रिवर्सिबल ग्रोग्ट एरस अगर हम देखें हमारे पास जो हिमन का फाइबरोग्लास फाइबरोग्लास थे रहेंगे और धीरे धीरे वह आपके क्या करने लगेंगे देखिए meaning that cells being cultured in vitro has lost the ability to divide क्या हो गया divide करने की ability सतम अब डिवाइड ही नहीं कर सकता है तो नए cells बनेंगे क्या repair होगा क्या DNA damage हमारा control में रहेगा क्या हमारा repair या growth हो पाएगा क्या नहीं तो क्या हो जाएगा finally sentence या death की तरफ move कर जाएगे two general models have been proposed to explain how cell resistance may contribute to Egypt पहला क्या है first the senescent cells in tissue may accumulate to the point where the strength and functional capacity of tissue is compromised पहला क्या कहा कि अब ये cell जो strength या उस function जो देते थे उस जगह पे ऐसे क्या कहते हैं हम लोग कहते हैं कि बुड़े हो गए है पाचन की रिया खतम हो रही है जल्दी सब कुछ पचेगा नहीं बहुत ज्यादा मत खाईए कहते हैं ना बुड़े हो गए हटी टूट दिया ही तो ठीक से नहीं क्यों कि यहीं हमें हमारे पास यह knowledge पुनाने हम लोग से समझ रहे हैं वह क्या रहा है हमारा जो हमारे जिस टीसू से बना है उसमें अब सारे के सारे अब उनमें रीजेनरेट करनी की कैपसिती नहीं है अब वह प्रपरली अपने काम को नहीं कर सकते हैं तो क्या हो गया हमारा वहां पर जमते चले गया और धीरे धीरे वह अब पुरा पढ़ चुके हैं तो फानली सेनस्ट की तरफ बर जाएंगे और बात हम करें की असेकेंड मोडल प्रपोस्ट आग सेनसेंस इन स्टेंट इन सेल्स लिमिट देर रिजनरेटी पोटेंटियल विच इवेंच्वली लिड्श्वली लीड लिड्स प्रोग्रेसिव तब ही समझ में आएगी ज़ेज़ आप पूरा पर चुके हैं तो आपको समझ में आ रहा हुआ है कि तेम सेल्सी क्या करते हैं नए सेल्स में प्रोडूस रेट होते हैं अब उनमें भी सेनसेंस हो रहा है अब वो नएसंस यानि यह उनको बने हुए हैं उनके फंक्सन लौस हो रहा है उनका सब कुछ लॉस हो के कुमलेट कर रहा है और जो हमको बना के जो देता उसके भी functions में लॉस आने शुरू हो गया है और वो भी नया नहीं बना पा रहा है तो क्या होगा फाइनली वह strength हमारा और function हमारे घर्टे चले जाएंगे cellular senescence can be triggered by number of mechanism क्या क्या मंगा हो सकता है cellumere का sorting DNA का damage देखेंगे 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 DNA का damage mitochondria का DNA हो या कहीं से भी DNA हो कोई भी DNA हो हमारा बहुत सारे चीज़ से damage हो सकता है या तो reactive oxygen species से हो जाए डबल strain प्रेप हो यानि कि source of DNA damage includes external sources such as ionizing radiation tobacco smoke है ना जो टोवाको क्याव आएगा air pollution genotoxic drug जो genotoxicity cause करे cell intrinsic source जो cell के अंदर में खुदी source है बहुत सारे जो की रोकेंगे कौन से जैसे P53 gene है tumor suppressor gene है growth factor से है ना यह सारे such as replication error जो replication में error आजाए तो प्रोग्राम double strain break कोई भी double strain प्रेक हो जाए DNA में तो DNA damage अगर कुछी agent के दोवारा यानि की reactive oxygen species के किसी के सुरूब आप देखिए O2 minus आ रहा है या फिर NO आ रहा है OH आ रहा है O3 ozone से आ रहा है air pollution के सुरूब आ रहा है कोई भी सब मिलके किस पर कर रहा है DNA को damage कर रहा है that means की हर factor एक साथ मिलके हमारे aging की तरफ हमें बढ़ा रहा है यानि जितने स्वच्छ बाताबरन में आप रहेंगे उतनी आपकी एज आपका life span longevity बढ़ती जाएगी और जितने ही polluted बाताबरन में रहेंगे आपका एज घर्टा चला जाएगा और रियक्टिव और समझ लेते हैं कि कैसे करता है रियक्टिव और स्पीजन एस्पीज आरो एस सच एज सुपर ऑक्साइड एनायं एंज हैड्रोग्सिल रेडिकल्स हैड्रोजन परफसाइड और नाइट्रिक ऑक्साइड और नॉर्मल बाइप्रोड़क्ट अफ मेटाब अगर इनापोलिजम बहुत तेज हो रहा है और केताबोलिजन कम तो हम्त ग्रोथ करते चले जाते हैं हमारा ग्रोथ होता है तो बच्पन हम नहीं चलते हैं और उस समय क्या होता है कि कि हमारा growth rate इतना fast होता है और नए sales आते हों और हमारा इसका वेंजिंग का capacity हमारे नए sales को खा जाने की यानि फेगो साइटोसिस करने की सबकी capacity बहुत तेज होती है इन सब को हम लोग remove करते चले जाते और ग्रो करते बहुत अच्छे लेकिन बाद में चलके यहीं धीरे-धीरे घच जाती है ROS can damage mitochondrial DNA, mitochondria के भी DNA को कम करता है and protein क्या होगा? mitochondria का DNA अगर कम होगा तो mitochondria function कम होना शुरू होगा और mitochondria क्या है? energy का हमारा powerhouse है और energy ही जब नहीं मिल पाएगी तो सारे process में धीरे-धीरे decrease होने लगेगा और हम लोग जहां पढ़ेंगे? aging की तरफ बढ़ने लगेंगे and the mutant mitochondrial DNA is turned are more liable to produce ROS fry products जब एक बार mutation भी हो जाए तो ROS के साथ है और जाता हूँ ROS बनाने लगते है और reactive oxygen species DNA को तोरना सुरू करेगा DNA टूटेगा बहुत जल्दी apoptosis में जाएंगे नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे तो मड़े हुए dead cells बचते चले जाएंगे हमारे जुर्यां परने लगेंगी हम बुड़े होते चले जाएंगे और फाइनली सारे के सारे जब cell death कर जाएंगे तो function ही किसू नहीं करेगा और function हमारा सारा का सारा हमारा सरीर और हम लोग death की तरफ बढ़ जाएंगे therefore a positive feedback loop of ROS is established with the age the number of mutant mitochondrial DNA increase and mitochondrial function decline जैसे जैसे age बरता चला जाता है mitochondria का mutation बरता चला जाता है और mitochondria का function decline करता है और leading to increased production of ROS का production बरता है और वो क्या करेगा finally lead कर देगा aging की तरफ the increased generation of ROS can cause lipid poroxidation यह सब भी lipid poroxidation प्रोटीन डैमेज और DNA लेशन सेल्स के अंदर सब कुछ काम करता है और finally कहां पहुंचा देता हमें senescence की तरफ पहुंचाता है DNA को डैमेज करके देख लीजिये कैसे माइटोकॉंड्रिया में reactive oxygen especially और आपका क्या किया mutation किया mutation से फिर आपका माइटोकॉंड्रिया नया बना sweet dysfunction mitochondria दीरे दीरे कहां तक बढ़ा दिया आपका aging की तरफ आपको यह figure बहुत अच्छे से जो पुडा पीछे जो बात हमने की ती उसको एक line में संझा रहा है कि वहां पर एक्ट्योंड्रिया बना उसने DNA को डैमेज किया mutation हुआ मैटोकॉंड्रिया का dysfunction हुआ और यही इस जो है aging की तरफ बढ़े तो accumulate होते होते कहां पहुंचाएगा बहुत सारा हो जाएगा तो accumulate होके aging की तरफ बढ़ जाएगा उसके लावे एक जो आपका प्रोसेस है telomere sorting what is telomere आपने देखा है chromosome के सबसे इंड पर telomere होता है और वो hairpin स्ट्रेकराई से मूल कर उसको बसाता है और वो क्या करता है हमेशा DNA को protect करता है हमारे लेकिन हम यह जानते हैं कि जितनी वार replication होगा यह telomere का पर भी इंड खतम होता है चलाया आप स्कॉर्ट होता चलायाता है इस चीज को मैं सीजह सम्झाता हूं त्यकर से देखिए Promozooms है नीचे में telomere